और दोस्तों कैसे हो यार सारे, मैं आप सभी को वेलकम करता हूं आप सभी के favourite YouTube channel JR college में। दोस्तों मेरा नाम है गौरव मुंद्रा और मैं जो JR College के जो प्यारा सा चैनल है, मैं यहाँ पे दोस्तों कॉमर्स पढ़ाता हूँ। चलो ठीक है, मैं जानता हूं आज मेरे को अपने बारे में बताने की जरूरत नहीं है। और ये जो वीडियो जब आप देख रहे होंगे, या आपने ये वीडियो या तो लिंक के थ्रू सर्च किया होगा, या फिर आपको आपके फीड में आ चुका होगा, या फिर आपको किसी आपके दोस्त ने शेयर किया होगा, या फिर बाय एनी चांस कोई बच्चा होगा कि how to prepare for C S C S C M A, ये थ्री डायमंड कोर्स आपने ये सर्च किए होंगे मे बी यूट्यूब पर, तभी आपको जाकर ये वीडियो देखने को मिली होगी। अगर आप मुझे पहली बार भी देख रहे हो, अगर आप एक पेरेंट भी हो, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं ये वीडियो आपको पूरी एंड तक देखनी होगी, ठीक है। मैं जानता हूं ये वीडियो शायद इसका जो लेंथ होगा मे बी ये मोर देन थर्टी मिनट्स की होगी। आपको लगेगा कि यार थर्टी मिनट्स तक ये बंदा C S C S C M A के बारे में ऐसा क्या बता रहा है। मैं अभी पांच मिनट का एक वीडियो देखकर आया हूं, उसने बताया है कि सीए कैसे बनते हैं, पांच मिनट के अंदर उसने बता दिया, ठीक है। उसने बता दिया दस मिनट के अंदर सीएस कैसे बनते हैं, सीएमए कैसे बनते हैं, ये ऐसा अलग सा क्या बताएगा। दोस्त मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं, आज ये थर्टी मिनट्स अपने लाइफ की आपको मुझे देनी है। मैं पूरी कोशिश करूंगा आज से आपके नेक्स्ट फाइव इयर्स का आपका जो भी प्लान होगा ना, मेरा उसमें एक वैल्यू एडिशन होगा। आप शायद अपने डिसीजन पे पहुंच जाओगे कि आपको सीए करना है, सीएस करना है, सीएमए करना है या नहीं करना है। इससे बेहतरीन वीडियो आपको नहीं मिलेगी, इतनी मैं गारंटी देता हूं। ये जितने भी मिनट्स होंगे ना, ये इतना फ्रूटफुल बनाऊंगा मैं आपके लिए कि आप मुझे भले ही नहीं जानते होंगे, बट मेरे लिए एक अच्छे शब्द बोलकर जरूर जाओगे। ये मेरा नाम है गौरव मुंद्रा, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, यहाँ पे मैं आपके प्यार का वेट करूंगा। चलो अब ये वीडियो की एक रिक्वेस्ट मेरी एक और है, सारे स्टूडेंट्स हो सके तो अपने सिबलिंग्स या फिर आप जिससे भी अपने गाइड लेते हो प्लीज उसको भी शेयर कर देना, और हो सके तो अपने पेरेंट्स के साथ देखना, ठीक है। वीडियो में मैं यही बताऊंगा कि अगर कोई बच्चा सीए के लिए सोच रहा है, सीएस के लिए सोच रहा है, सीएमए के लिए सोच रहा है, तो उसने सोच लिया, उसने सर्च कर लिया सीए कैसे बनते हैं, उसके लेवल्स जान लिए, सिलेबस देख लिया, चलो भाई सीए करूंगा। ऐसे इस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन नहीं की जाती। आपको डिटेल में, आपको आज मैं डेप्थ में ले जाऊंगा और फिर आपको अंदर का नजरिया बताऊंगा कि जब आप ये सीए सीएमए में एंटर करते हो ना, जितना ही आसान एंटर है ना, उतना ही कठिन इसकी एग्जिट होती है, अगर सब कुछ आपके फेवर में नहीं गया तो। ठीक है, तैयार हो? ठीक है, ये था इंट्रोडक्शन इस वीडियो का। मैं चाहता हूं आप ये वीडियो स्पीड में देख लो, कैसे भी देख लो, एंड तक देखना, सिंगल गो में देखो। आपकी शायद रिक्वेस्ट होगी, मैं यहाँ पे देखो 14 स्लाइड्स मैंने प्रिपेयर किया है और इस 14 स्लाइड्स में दोस्तों मैंने बहुत अच्छे से इसमें समझाने की कोशिश करी है। तो पीडीएफ में भी मैं आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश कर दूंगा। हमारा टेलीग्राम चैनल, वहां पे आप ज्वाइन हो सकते हो, आपको वहां पे भी मिल जाएगा। चलो स्टार्ट करें C S C S C M A.
बच्चा आज शायद ये वीडियो जब ऑन करेगा उसके मन में एक होगा कि यार मैं तो पक्का CA करूंगा, बट शायद ऐसा भी उसका एक क्लैरिटी हो जाएगी अब मुझे किस तरह से CA CS CMA करना है। मैं इस वीडियो का एम है आपको क्लैरिटी देने की जिंदगी में। चलिए आगे बढ़ता हूं। अब आप खुद समझ जाओगे कि सर आप ऐसे कैसे बता सकते हो यार, आपने तो अभी वीडियो स्टार्ट करी है, ना ही आपने इस वीडियो को बनाया है अब तक, आपको कैसे पता ये वीडियो इतनी जोरदार होने वाली है। तुम खुद लिख कर जाओगे यार, तुम समय दो अपना बस। यहाँ पे थोड़ा सा ब्लैंक स्पेस रखा था कि कुछ राइट अप करना हो तो आपके लिए। चलिए अब देखो यार, CA stand for chartered accountant है ना, CS company secretary, cost management accountant, ठीक है, ये सब हमने देखा। आपने चार वीडियो देख कर आए आप यूट्यूब पे, how to become CA in very quick way, very short form, कैसे बता भाई, है ना, आपने सब देखा। क्या देखा वहां पे आपने सभी ने कि आपने ये देखा होगा टोटल तीन लेवल होते हैं ये तीनों एग्जामिनेशन। अच्छा एक और सीन देखो, CA CS CMA में इसको इंडिविजुअली तो मैं वीडियो लाऊंगा, फिलहाल हम तीनों कोर्स का एक ओवरव्यू ले रहे हैं और ये ओवरव्यू से आप खुद ही डिसीजन पे आ जाओगे, इतनी मेरी गारंटी, ठीक है। जैसे ये CA CS CMA जो है ना दोस्तों, ये एक प्रोफेशनल कोर्स है, ये कॉमर्स के डायमंड कोर्स है। अगर आप CA करते हो, CS करते हो, CMA करते हो, आपको मार्केट में एक अलग इज्जत मिलने वाली है, आप एक प्रोफेशनल इंसान कहलाते हो, ठीक है। आप इसका मतलब ये होता है, प्रोफेशनल बेनिफिट ये होता है, आप अपने नाम के आगे बता सकते हो। जैसे मेरी बात करूं तो दोस्तों मैं एक कंपनी सेक्रेटरी, एक स्टूडेंट हूं, एस्पिरेंट हूं, फाइनल लेवल में हूं, ठीक है। और बेसिकली कैसा है ना, मैं बताता हूं कौन से लेवल में हूं, यहाँ पे बता दूंगा, और आप ये समझो दो साल के अंदर मुझे अपना लाइसेंस मिल जाएगा, तो फिर दो साल बाद मैं अपने नाम के आगे CS लगा पाऊंगा, ठीक है। चलो अब चलते हैं यहां पर, समझते हैं आपने अब तक क्या सीखा होगा। आपने ये सीखा होगा CA क्या करता है, उसके क्या फील्ड ऑफ वर्क है, उसमें कितने एग्जामिनेशंस होते हैं, ये एग्जामिनेशन के लेवल है भाई। पहला एंट्रेंस एग्जाम दो, फिर आप इंटर में आ जाओगे या फिर आप एग्जीक्यूटिव में आ जाओगे, और फिर होगा फाइनल लेवल। फाइनल के साथ या इंटर के साथ आपको थोड़ी बहुत ट्रेनिंग करनी पड़ेगी, वो ट्रेनिंग का आपको स्टाइपेंड मिलता है, ठीक है। यही सब सुना होगा आपने। पहले आपको फाइनल ये अपना एंट्रेंस देना है, एंट्रेंस क्लियर हुआ तब आप नेक्स्ट लेवल, एंट्रेंस की फॉर्म फीस होती है समथिंग अराउंड वन थाउजेंड रुपीज। फिर आप एग्जीक्यूटिव में आते हो, फिर आपको एग्जीक्यूटिव में रजिस्टर करना पड़ता है। Executive is the word used for company secretary course and CA के लिए इंटरमीडिएट यूज होता है, ठीक है। फाइनल यूज होता है CA एंड CMA के लिए, प्रोफेशनल यूज होता है CS के लिए। लाइक like, जैसे मैं अभी मेरी बात करूं तो मैं CS प्रोफेशनल में हूं, इसका मतलब ये कि मैं CS फाइनल लेवल का आदमी हूं। चलो ये तीन लेवल्स अगर आप क्लियर करते हो ना, और साथ ही साथ आपको अलॉन्ग विद दैट आपको क्या करना पड़ता है दोस्तों, ट्रेनिंग करना पड़ता है। अब जैसे CA के लिए ट्रेनिंग स्ट्रक्चर अलग है, CMA के लिए ट्रेनिंग स्ट्रक्चर अलग है, CS के लिए ट्रेनिंग स्ट्रक्चर अलग है। ये ट्रेनिंग स्ट्रक्चर, ये पढ़ाई, ये सब तो आपने बाकी वीडियोस में भी देख ली होगी, और नहीं भी देखी होगी तो चलो देख लेना, मिल जाएगा, उतना ही सीखो उनसे ज्ञान, ठीक है। आप आईसीएसआई, आईसीएआई, इनके अगर आप वेबसाइट पे भी जाते हो दोस्त, वहां पे लिखा है क्या सिलेबस, कितने एग्जामिनेशन और कितना टाइम का structure, training structure. For example अब CS की अगर बात करें तो नई नई करके भी 24 मंथ्स का ट्रेनिंग स्ट्रक्चर होता है। तो फॉर एग्जांपल आपको एंट्रेंस क्लियर करना है, एग्जीक्यूटिव क्लियर करना है, फाइनल क्लियर करना है, along with that you need to clear और you need to complete with your training structure and then you will be getting your licence. उसके बाद आपको आपको जाके लाइसेंस मिलेगा। पहले सारे एग्जाम्स अलॉन्ग विद that, मतलब साथ साथ में ट्रेनिंग, उसके बाद आपको क्या मिलता है दोस्त, लाइसेंस मिलता है। ये तीनों कोर्स इस तरह से ही वर्क करते हैं, कुछ अलग नहीं है इस तीनों कोर्स में। सिलेबस अलग होगा लेकिन पैटर्न यही होता है। इसका एग्जामिनेशन पैटर्न मैं बताऊं आपको, सबसे पहले मई के मंथ में CA का एग्जाम होता है, जून के मंथ में CS का होता है, जून एंड एंड जुलाई के मंथ में CMA का एग्जाम होता है। ये तीनों कोर्स भाई है भाई, आपस में झगड़ा नहीं है इनके, इनके बच्चे झगड़ा कर रहे हैं कि मैं CA कर रहा हूं तो CS करता है, तो CMA कर रहा है, ये आपस में झगड़ रहे हैं किसका बेस्ट कोर्स है। अरे भाई तीनों बेस्ट ही है, तुम कौन हो बताने वाले कौन बेस्ट है, तीनों बेस्ट है। तभी यहाँ पे लिख के साथ में बता रहा हूं, कुछ भी करो मार्केट में उतना ही इज्जत है, तुम भगवान नहीं बन जाओगे अगर तुमने CMA कर लिया और ये दो कोर्स छोटे हो गए, ऐसा नहीं होता भाई, तीनों एक ही लेवल पे कोर्स है। अगर ये CA इधर है तो CMA CS तीनों साथ में ही है, ठीक है। चलो उसके बाद ये लेवल होता है। अब देखो जब हम CA की बात करते हैं तो इसके पास क्या फील्ड ऑफ वर्क हो सकता है, वर्क एक्सपोजर, ये किस फील्ड में अपना हाथ रख सकता है। फॉर एग्जाम्पल्स जैसे ये फाइनेंस के फील्ड में काम करता है, tax laws, taxation law, GST, ठीक है, वैट, कस्टम वगैरह, कंसल्टेंसी, कंसल्टेंट प्रोवाइड कर सकता है, कंसल्ट कर सकता है कि अच्छा आपको बिजनेस करना है तो उसके लिए आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा, क्या लाइसेंस, कौन सा लाइसेंस, बहुत सारी चीजें कर सकता है एक चार्टर्ड अकाउंटेंट। उसके बाद ये मैनेजमेंट में भी इसका एक बहुत बड़ा रोल होता है। और अगर बच्चे, आपको पता हो, अगर आप एसपी के बच्चे हो तो उसमें एक था के एमपी की मैनेजरियल पर्सनल, तो उसमें भी अगर ये अच्छा खासा पर्सन हो, उसके पास एक्सपीरियंस हो, तो वो कंपनी का सीएफओ बन सकता है, ठीक है। अब वैसे ही दोस्तों CS जो है इसके पास भी ऐसे बहुत सारे फील्ड ऑफ वर्क है। कंपनी लॉ, कंप्लायंस में काम कर सकता है। कंप्लायंस पता है क्या होता है दोस्तों, इसको कंप्लायंस चैंपियन बोलते हैं एक कंपनी सेक्रेटरी को। एक इंसान के ऊपर इतने सारे लॉज लगते हैं तो सोचो एक कंपनी के ऊपर कितने लॉ लगते होंगे। वैसा ही, और अगर वो एक भी लॉ जो कंपनी के ऊपर एप्लीकेबल होता है, अगर कंपनी, समझो समझो कंपनी का एक इन्वायरमेंट लॉ आपको पता है, समझो अगर आप लेबर लॉ से भी मीट नहीं करते हो, मतलब आपकी कंपनी का लेबर पता है क्या कर रहा है, 18 या 20-20 घंटे काम कर रहा है, आपकी कंपनी बंद हो सकती है। और ये मेक श्योर करता है कौन, कंपनी सेक्रेटरी, कि भाई आप किसी लेबर से एक्स्ट्रा काम तो नहीं करा रहे, अगर आप करवा रहे हो तो उसका प्रॉपर इंटीमेशन है कि नहीं, आपकी कंपनी में प्रॉपर सेफ्टी है कि नहीं, वो सेफ्टी गार्ड्स नहीं देखा है, हेलमेट वगैरह वो सब अगर नहीं पहना होता ना कंपनी बंद हो जाती है। तो ये सब चीजें ना हो, ये सारी चीजें पूरी तरह से कंप्लाई हो, ये मेक श्योर करता है कंपनी सेक्रेटरी।
ये भी टैक्स लॉज वगैरह मैनेजमेंट में काम करता है, इसके अलग फीचर्स ये आप आपको पता होगा यार, आपने जब इतना सीख लिया तो पता ही होगा, ये तो मैं फिर भी एक ओवरव्यू दे रहा हूँ। वैसे ही दोस्तों कंपनी एक्ट के द्वारा कंपनी सेक्रेटरी तो केएमपी है, की मैनेजरियल पर्सनल एकमात्र सिंगल डिग्री जो आपको कंपनी के टॉप लेवल में काम कराती है। ना ही वो सीए है, ना ही वो CMA है, या ना ही वो सिर्फ और सिर्फ सीएस है। सी केएमपी में पता है कौन कौन आता है कंपनी का? अपना बता दो, सुनो, CFO, CEO, whole time director, manager and पांचवा कंपनी सेक्रेटरी। तो just by completing your company secretary you will be called and you will be included in the part of KMP, that is top management of the company. ठीक है, समझ में आया? ठीक है, सेम गोस फॉर CMA अपना, ठीक है, कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटिंग, इसका मेन काम होता है ना कॉस्टिंग। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में ही भाई ये किंग आदमी है। प्रोडक्शन भाई कितना प्रोड्यूस करना है, क्या कॉस्ट पे प्रोड्यूस करना है, इसका रोल जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कोई प्रोडक्ट कंपनी है, जैसे फॉर एक एग्जांपल अब ये फोन, इसका कितना प्रोडक्शन, क्या कॉस्टिंग, इसकी पर्टिकुलर यूनिट पे क्या चार्ज करना है, इसके जितने भी प्रोडक्ट होंगे अंदर, इस अब ये फोन बनाने के लिए भी तो कितने सारे मटेरियल लगे होंगे ना, रॉ मटेरियल्स, तो ये रॉ मटेरियल से लेके हर छोटी चीज की कॉस्टिंग होती है, कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटिंग। और ये भी इसके फील्ड ऑफ वर्क है, इससे बहुत ज्यादा है। ये सब मैंने एक बस एग्जांपल दिया कि ये लोग इतना करते हैं, बस सिर्फ इतना ही सीमित नहीं है। ठीक है, चलो आगे हम इसको ज्यादा और ड्रैग नहीं करेंगे। ये लेवल्स वगैरह, अब देखो टाइम रिक्वायर्ड, कितना समय लगेगा आपको C S C S C M A करने में, तो मिनिमम चार साल, चार, सॉरी मुझे माफ कर देना, मैंने चार तो बस मज, ऐसा गूगल बताता है और अक्सर लोगों से सुना होगा आपने एक एवरेज ईयर, लेकिन ये झूठ है। चार साल में कोई भी C S C S C M A नहीं बनता आज के डेट में। पहले वो लोग बनते थे क्योंकि पहले कंपटीशन ज्यादा नहीं था, पहले ट्रेनिंग स्ट्रक्चर ज्यादा नहीं था। आपने देखा होगा एक इंसान, मेरा एक टीचर है, मैं उनको बहुत रेस्पेक्ट करता हूँ, बहुत आइडलाइज करता हूँ, उनके पास C S C S C M A, साथ में एल एल बी और साथ में एल एल एम की डिग्री है, पर आज से वो बहुत साल पुरानी है भाई। आज ये आज कंप्लीट करना ऐसा नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, क्योंकि आज कंपटीशन है, कंपटीशन है, आज लक ज्यादा मैटर करता है एज कंपेयर टू कुछ फ्यू इयर्स बैक। पोर्शन भी चेंज हो चुका है, ट्रेनिंग स्ट्रक्चर चेंज हो चुका है, बहुत कुछ चेंज हो चुका है भाई। तो आज ये कोर्सेज को ऐसा कोई आदमी आपको जब देखने को मिलेगा ना C S C S C M A, उनको देख के अब मैं भी तीनों कोर्स साथ में करूंगा, भाई वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है अब। और होगा भी तो आप बहुत कम एज में बनोगे। वो लोग बीस पच्चीस साल में ही ये तीनों कोर्स अचीव कर लेते हैं, क्यों? क्योंकि उस टाइम सिलेबस अलग था, सिमिलर था, डिफिकल्ट था, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ डिफिकल्ट नहीं था, बट कॉम्पिटिशन भी कम था। ठीक है, चलिए मिनिमम पांच साल लगता है भाई, मिनिमम पांच साल। आज से ट्वेल्थ के बाद पांच साल काउंट कर लो, इतने मिनिमम साल लगेंगे आपको ये तीनों कोर्स कंप्लीट करने के लिए। आप कोई भी सिलेक्ट करो, अगर कोई बच्चा सीए चाहता है तो आप सीए के नजर से इस वीडियो को देखना, सीएस चाहते हो सीएस, CMA चाहते हो CMA. अगर आप चाहते हो कि हमें तीनों के बारे में जानना है फिर हम डिसाइड करेंगे, तो आप और अच्छे से समझ पाओगे।
अब इसकी फायदा पता है क्या है? खर्चा बहुत कम है भाई इसमें। आपकी कॉलेज फीस से ज्यादा सस्ता, अगर कोई बच्चा बीकॉम कर रहा है ना, बीकॉम की फीस आपकी ज्यादा होगी, बट ये कोर्सेज की फीस कम होगी। सीएस का एक एग्जामिनेशन जैसे एंट्रेंस या सीए एंट्रेंस या CMA एंट्रेंस, हजार रुपए एंट्रेंस फी सी सेट की, फाउंडेशन की। उसके बाद लेकिन जब आप एग्जीक्यूटिव में एंटर होते हो तो एग्जीक्यूटिव का रजिस्ट्रेशन, इंटरमीडिएट का रजिस्ट्रेशन अलग से पे करना पड़ता है, कुछ 8000 या 10000 रिलेटेड कुछ अमाउंट है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन होता है। उसके बाद एग्जामिनेशन फीस होती है। अब जैसे एग्जीक्यूटिव का दो अटेम्प्ट होते हैं, एक होता है जून में, एक होता है दिसंबर में। तो जून अटेम्प्ट में अगर आपको अटेम्प्ट वो एग्जाम देना है तो बारह सौ पचास रुपए पर मॉड्यूल इसकी फीस है, तो बहुत सस्ता है, ठीक है। तो ये इसका फायदा है कि ये बहुत ही लेस कॉस्ट इंटेंसिव चीज है। और जितने भी मिडिल क्लास लोग हैं ना, मेरी तरह, आपकी तरह जो देख रहा होगा, जितने भी मिडिल क्लास लोग हैं जो चाहता है एक अच्छी लाइफ हो, एक सिक्योर लाइफ हो, चल जाए यार बस कर लो, कर लूं मैं कुछ ना कुछ, तो वो ज्यादातर यही लोग C S C S C M A करते हैं, क्योंकि ये कोर्स डिमांड करता है मेहनत। अगर आप तुम मेहनत करने को तैयार हो तभी इस वीडियो को आगे करना, नहीं तो फिर आप बैक कर सकते हो। क्योंकि अब मैं कुछ ऐसे बातें बताऊंगा जिससे आपका शायद दिल उतर जाए ये कोर्सेज से, लेकिन फिर मैं आपको बाद में भी कुछ ऐसा बात करूंगा जिससे आपको लगेगा कि भाई करना है तो यही करना है। चलिए बताता हूं अब, खैर ये तो वक्त बताएगा आप कैसे इस वीडियो को ले जाते हो। चलो अभी अब देखो, location for education and for your office and training, चलते हैं इस पे बात करेंगे। एजुकेशन, अब दोस्तों आप क्या करते हैं ना, कुछ बच्चे क्या करते हैं, उनकी थोड़ी सी फाइनेंशियल हेल्थ मैं कहूंगा थोड़ी सी डिफिकल्ट होती है, लाइक पेरेंट्स नहीं मैनेज कर पाते क्योंकि शायद उनके और सिबलिंग्स होंगे, मेडिकल इश्यूज, जो भी अदर खर्च एक्सपेंसेस, ठीक है, मैनेज करना मुश्किल होता है यार, ठीक है, कोई बात नहीं। तो बच्चे क्या करते हैं, सेल्फ स्टडी करते हैं। सेल्फ स्टडी किससे करते हैं, यूट्यूब से करते हैं। यूट्यूब पे आज भी बहुत सारे कंटेंट अवेलेबल है जिससे आप अपने C S C S C M A के तीनों कोर्सेज पूरी तरह से कंप्लीट कर सकते हो। लेकिन दोस्त कंप्लीट तो कर लोगे, बट जो नॉलेज होगी ना, शायद शायद वो कहीं ना कहीं हो गया यार ऊपर नीचे, ठीक है। अगर तुम एक अच्छे टीचर से पढ़ते हो ना, बहुत मैटर करता है वो आपको पास करवाने में। C S C S C M A ये ऐसे कोर्सेस है जिसमें टीचर का रोल बहुत बहुत ज्यादा है। सेल्फ स्टडी कर रहे हो वेल एंड गुड, बट आपको किसी ना किसी टीचर की हेल्प लेनी ही पड़ेगी। ये कोर्सेस में बिना टीचर का पास हो जाना, इट्स लाइक आप में ही कुछ काबिलियत है भाई, ठीक है। आपके सामने अगर मैं कोई लॉ रख दूंगा ना, आप उसे समझ नहीं पाओगे ये बोलना क्या चाहता है। जब तक कोई आपको बताएगा नहीं ना, वो समझ में नहीं आएगा ये क्या लिखा है। लेकिन जब तक आप फाइनल में आ जाओगे तब आप खुद से ही सब कुछ कर लोगे। तो बेसिकली क्या होता है ना, लोग एंट्रेंस एंड इंटरमीडिएट या एग्जीक्यूटिव लेवल्स को क्लियर करने के लिए क्लासेस प्रेफर करते हैं, बाद में फाइनल के लिए एक हाथ कोई सब्जेक्ट्स प्रेफर कर लेते हैं। मैंने भी कुछ इस तरह से ही किया था। चलिए, लोकेशन फॉर योर एजुकेशन। अब कोई बच्चा क्या कर रहा है, मुझे सर लेक्चर्स देखना है तो कैसे करूंगा सर, ऑफलाइन क्लास लगाऊं, ऑनलाइन क्लास लगाऊं, किधर जाऊं मेरे भाई? तो देखो ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही आप प्रेफर करते सकते हो। ऑनलाइन थोड़ा सा सस्ता होता है as compare to offline, offline थोड़ा सा कॉस्ट कॉस्टली होता है, ऑब्वियसली आपको भी पता है क्यों कॉस्ट होता है। अब चलिए वो तो अलग मैटर है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ। चलिए अभी ऑनलाइन का फायदा देखते हैं।
फायदा एंड कुछ चीजें जो आपको मेक श्योर करनी पड़ेगी। पहला है कंसिस्टेंसी। क्या होता है, लेक्चर सात बजे आपको, अगर आप अटेंड नहीं करते हो ना तो बाद में आपको उसका लिंक मिल जाता है, आप उसको देख सकते हो आराम से। बच्चा हो जाता है आलसी, सात बजे कौन उठेगा, लिंक मिलने वाली है ना, पड़ी रहेगी ना वीडियो, बाद में देख लूंगा, क्या दिक्कत हो गई। तुम पहले ही दिन से कंसिस्टेंट नहीं रहे और जिस दिन तुमने ऐसा करना स्टार्ट कर दिया ना, तुम अपने पास के गोल से बहुत दूर आ चुके हो। कंसिस्टेंट आपको होना पड़ेगा, सात बजे उठना है मतलब सात बजे उठना है। लेकिन यही ऑफलाइन क्लास होती है तो सात बजे का टाइमिंग है, जाना ही पड़ेगा भाई, कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास। अटेंशन स्पैन, स्क्रीन को देखना, क्या आप देख सकते हो आठ आठ घंटे के क्लासेस होंगे, आठ आठ घंटे के लेक्चर्स होंगे, क्या आप एक जगह पे बैठकर आठ घंटे के लेक्चर्स को देख सकते हो? इतनी हिम्मत रखते हो? नहीं रखते तो अभी भी एग्जिट कर सकते हो। Attention span, loyalty to yourself, you need to be loyal to yourself. अगर तुम टारगेट सेट कर रहे हो आज एट घंटे, आठ, आज मुझे एट आवर्स पढ़ना है, बच्चा चार घंटे, वाह भाई बहुत हो गया, बहुत हो गया यार, बहुत पढ़ लिया आज तो भाई, है ना, ठीक है। एक, एक आध दिन ऐसा होता है चलता है, तीन चार दिन ऐसा होता है ठीक है, बच्चे को थोड़ा समय लगता है यार अपने आप को एडजस्ट करने में, न्यू सिलेबस के साथ, न्यू जर्नी के साथ। बट कभी आप पढ़ नहीं रहे हो, कभी एक घंटा पढ़ते हो, कभी दो घंटा पढ़ते हो, हाँ कुछ इमरजेंसी सिचुएशन है समझ में आता है यार, लेकिन दोस्त आप जितना ज्यादा पढ़ोगे आप उतना ही पास के करीब हो, जितनी आप मेहनत करोगे उतना ही आप पास के करीब हो। ये इस कोर्सेज का सच है। लेकिन सच थोड़ा सा कड़वा होता है। जो मेहनत करता है हर बार वो इस एग्जामिनेशन में पास होता है ऐसा जरूरी नहीं है। अब इसको मैं एंड तक समझाऊंगा आपको। चलो, मे बी नो फ्रेंड्स, जब आप ये कोर्स में आओगे ना, अगर आप ऑनलाइन क्लासेस लेते हो, घर पे बैठोगे, कौन दोस्त बन जाएगा आपका, मेरे को आप ये बताओ। लेकिन अगर आप ऑफलाइन जाओगे ना क्लासेस में, आपके बगल में ही कोई क्लासेस, डिस्ट्रैक्शन हो सकती है, दोस्त लोग मिलेंगे, दोस्तों में देखो थोड़ी बातचीत होती है, मस्ती होती है, होना चाहिए यार, लाइफ है यार, एंजॉय करो, सिर्फ पढ़ाई थोड़ी करते रहना है। लेकिन ऑफलाइन क्लासेस में डिस्ट्रैक्शंस का ज्यादा स्कोप होता है। नेटवर्किंग ऑफलाइन में दोस्तों आप कुछ ऐसे दोस्तों से मिलोगे, आप कुछ ऐसे लोगों से मिलोगे जो शायद आज आपके लेवल पे हैं, but may be in future वो जब C A, C S C M में बन जाएंगे तो आपका एक नेटवर्क बन जाएगा ना। दोस्तों मैं गया था 2019 में एक ऑफलाइन क्लासेस में, ठीक है, वहां पर वो सी ए का क्लास था, क्लास का नाम नहीं लूंगा, बट मैं क्या बता रहा हूं, मैंने फाउंडेशन दी थी, उसमें उस दौरान मैंने इतने दोस्त बनाए हैं जो आज सी ए फाइनल में है, मैं सी एस फाइनल में हूं, जब वो सी ए बन जाएंगे, मैं जब सी एस बन जाऊंगा, हम अपना फर्म खोलेंगे। ये होती है नेटवर्किंग, ये फायदा होता है ऑफलाइन क्लासेस का। आप ये काम ऑनलाइन में भी कर सकते हो, ऑनलाइन क्लासेस में भी, बट इसकी प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम है। चलो, ऑफिस एंड ट्रेनिंग, आप एक चीज समझने को तैयार हो जाओ, आपकी सैलरी, आपकी स्टाइपेंड, जब आप ट्रेनिंग करते हो तो स्टाइपेंड मिलता है, ये टोटली डिपेंड होता है सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज पे, वो है आपके लोकेशन पे। अब जैसे फॉर एग्जांपल कोई मेट्रो सिटीज का अगर आप नाम लेते हो, मुंबई, दिल्ली, नोएडा, बैंगलोर, ये कुछ ऐसे सेक्टर्स है ना जो बहुत डेवलप्ड है इकोनॉमिकली भी, ऑफिस सेक्टर भी, आईटी सेक्टर, जितने भी सेक्टर हो गए, ये कम एरियाज इतने डेवलप हो चुके हैं।
तो जब डेवलप्ड एरिया है, पैसे भी अच्छे मिलेंगे, एक्सपेंसेस भी अच्छे होंगे, ठीक है। तो वही होता है यहाँ पे, जितनी बेटर लोकेशन उतना ही बेटर स्टाइपेंड। जैसे अगर आप कोई छोटे से विलेज से हो या छोटे से शहर से हो, लेकिन जब आप यही मेट्रो सिटीज में आते हो ना, सैलरी का जंप देखने को मिलेगा आपको। समझ में आया? Better location better work exposure, ऐसा जरूरी नहीं है बट मे बी। जैसे फॉर एग्जांपल वर्क एक्सपोजर में यहाँ पे मैं ये बताना चाह रहा हूं, जब आप अपनी ट्रेनिंग करोगे ना, इस ट्रेनिंग में आप पता है क्या करते हो, आपके ऊपर एक हेड सीए होता है, हेड सीएस होता है, हेड CMA होता है, जो भी आप चूज करो वो आपको ट्रेन करेगा। देख भाई फाइलिंग ऐसी की जाती है, DIR 12 ऐसे फाइल किया जाता है, अगर किसी डायरेक्टर ने रिजाइन कर लिया तो ऐसे फाइल किया जाता है, इनकम टैक्स रिटर्न ऐसे फाइल की जाती है। आप अपने आप से नहीं सीखते हो, आपके जो सीनियर होंगे ना वो आपको सिखाते हैं भाई कैसे फाइल किया जाता है। तो ये सब चीजें आप सीखोगे। अब अच्छा सीए, अच्छा सीएस, अच्छा CMA ऐसा माना जाता है कि वो बेसिकली बेटर लोकेशन पे होता है। ऐसा एक मार्केट स्टैंडर्ड है, ऐसा जरूरी नहीं है एक सीए, एक अच्छा CA CMA कहां पे भी मिल सकता है। अब ये डिपेंड करता है लोकेशन टू लोकेशन और आपके नेटवर्क के ऊपर पे डिपेंड करता है, ठीक है। चलो आगे दोस्तों, चाहिए तो आप क्या करो ना, दो मिनट का ब्रेक ले लो, दो मिनट इस वीडियो को क्या कर लो, पॉज कर लो, ठीक है, ठीक है, पॉज किया। अब नेक्स्ट टॉपिक है मेरा कॉलेज लाइफ। दोस्तों जब आप CA CS CMA करते हो कॉलेज लाइफ, भाई मेरी कॉलेज में ना 75% अटेंडेंस कंपलसरी था, मैं गया नहीं भाई। मेरा सेम वन में तेरह परसेंट अटेंडेंस था, मेरा सेम टू में दो परसेंट अटेंडेंस था, थ्री फोर फाइव सिक्स में तो आई गेस जीरो या दो चार परसेंट अटेंडेंस था, बट मेरे दोस्त बन चुके थे वहां पे, तो फिर इतनी टेंशन की बात नहीं थी। बट कॉलेज लाइफ, मेरे कॉलेज का फ्रेशर पार्टी हुआ था, कुछ तो फ्रेशर होता है ना, अपन फर्स्ट ईयर में अपन जब जाते हैं, सेकंड ईयर वाले थर्ड ईयर वाले हमें कुछ ट्रीट वगैरह देते, एक प्रॉपर फेस्ट ऑर्गेनाइज होता है, नहीं अटेंड किया है मैंने। तारांगन होता था मेरे कॉलेज का, मैं ठाकुर कॉलेज से हूँ, मुंबई यूनिवर्सिटी, ठीक है, वहां पे एक बहुत बढ़िया सा फेस्ट होता था, नहीं अटेंड किया है मैंने। बहुत सारे इवेंट होते थे, Thakur college is basically known for fest, बहुत बड़े बड़े एक्टर्स आते थे, अपने मूवी के प्रमोशन प्रमोशन करके जाते थे, मैंने एक भी अटेंड नहीं किया है। मैं ठाकुर कॉलेज के होकर ये सब अटेंड नहीं कर रहा हूँ, तुम समझ रहे हो। लोग मुझे बोलते हैं तू ठाकुर कॉलेज में गया पर तेरा कॉलेज लाइफ एंजॉय नहीं करा, क्या किया यार तूने। और उनको मैं जब कुछ साल बाद मिलूंगा एज अ कंपनी सेक्रेटरी तब बताऊंगा ना मैंने क्या किया। तो ये एक होता है, समझ में आ रहे हो, वो आप पीछे से मैनेजर हंस रहा है, क्योंकि दोस्त ये तुम्हें सेक्रीफाइसेस करने पड़ेंगे। ये C S C S C M A ये कोर्स ऐसे है ना, ये भाई दिखने में अच्छा लग रहा है, सीए कर रहा हूँ, सीएस कर रहा हूँ, CMA कर रहा हूँ, लेकिन तुम्हारी कोई भी कॉलेज लाइफ नहीं होने वाली। तुम्हारा कॉलेज में अगर एक आध दोस्त भी बन गया ना, उसको जिंदगी भर तक साथ में लेके चलना भाई, क्योंकि उसके अलावा और कोई दोस्त तुम्हारा बन नहीं रहा, ठीक है। चलो आगे, कॉलेज लाइफ देखो, हाय बैगन, यही लिखा है मैंने यहाँ पे। चलो जीरो, आपको अब क्या करना है, आपका ट्वेल्थ जब होगा ना, ऐसी कॉलेज में जानी है जहां पर अटेंडेंस इशू ना हो, पूरी कोशिश करना, पूरी कोशिश करना। मतलब वो लोग क्या करते हैं, डिबार कर देते हैं, आपको एग्जाम देने नहीं देते। तो आपका अगर आपको C S C S C M A करना है, पहला मोटिव ट्वेल्थ परसेंटेज, भले ही मेरे को 95 क्यों ना आए, मेरे को ऐसा कॉलेज चाहिए जिसमें अटेंडेंस इशू ना हो। और अगर है तो पहले ही क्लियर करके लेना कि मैं सीए करता हूँ, सीए कर रहा हूँ, सीएस जो भी कर रहा हूँ, तो वो लोग आपको थोड़ा सा कंसेशन दे देते हैं। मैंने यही किया था। चलो, लेस सोशल लाइफ। दोस्त मेरे को याद है, मेरे फाइनल के एग्जामिनेशन थे मेरे, आ, मेरी जो सिबलिंग है, मेरी बड़ी दीदी है मेरी, तो उनकी वेडिंग थी। मैं उनकी वेडिंग में पता है क्या कर रहा हूँ, पढ़ाई कर रहा हूँ बैठ के। तुम ये मेरी बहन की शादी का हाल है, अगर यही किसी रिलेटिव की शादी होती तो मैं नहीं जाता, लेकिन मेरे सारे घर वाले गए। तो ये आपको डिसाइड करना है क्या ये सेक्रीफाइसेस वर्थ इट होंगे या नहीं। अब देखिए बात करते हैं सिलेबस की। तो जो आप कॉलेज में पढ़ोगे ना, बीकॉम, बीबीए, जो भी आप ले रहे हो, एलएलबी ले रहे हो, बैफ ले रहे हो, बहुत ही सिमिलर पोर्शन है। लाइक like, अब लेवल्स पे डिपेंड करता है, है ना। आप फाउंडेशन के लेवल में हो, एग्जीक्यूटिव में हो, फाइनल में हो। अगर आप फाइनल में हो तो आपकी सारी पढ़ाई हो रखी होगी ये कोर्सेज की, और नहीं भी हुई होगी ना तो तुम कोई टॉपिक देखोगे, क्या है कैपिटल बजटिंग, अरे क्या है यार ये क्या है ये टॉपिक है, रुक अपने मन से लिखता हूँ, क्योंकि तुमने already C S C S C M A में पढ़ रखा होगा, तो तुम्हें कॉलेज के पोर्शन का बिल्कुल टेंशन नहीं आएगा। तुम एक दिन पहले, हाँ भाई चलो बुक उठाओ, पीडीएफ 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 खोलेंगे, तुम ऐसे पढ़ाई करोगे और तुम्हें बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं होगा, क्योंकि तुम ये तीन एग्जामिनेशन के जब एग्जामिनेशन में जाओगे ना, मेरे को याद है मेरा एग्जीक्यूटिव का पहला पेपर, पहला पेपर था जे आई जी एल। मुझे वो इतना डिफिकल्ट पेपर है ना, इतना डिफिकल्ट पेपर है, उसमें आपको रटना पड़ता है, क्योंकि वो पूरा लॉ है, आपको लॉ लिख कर आना है वहां पे। तुम्हारे भाई को उसमें एग्जेम्पशन मिला था, लाइक सिक्सटी प्लस मिला था। वो पेपर का मुझे सब आता था, बट मैंने जैसे ही क्वेश्चन नंबर वन लिखा मेरे हाथ कांप रहे। लेकिन मैं जब बैफ का पेपर लिखता ना, अरे क्या है भाई, ठीक है, आधे घंटे पहले मैंने सैम का पेपर देखा है, लाइक आधे घंटे पहले मैं अपने दोस्त से वो सम सीख रहा हूं, मुझे उस पेपर में वो प्लस आया, ठीक है। तो इस तरह से मैंने प्रिपरेशन की है और आपको भी इस तरह से ही करना होगा। चलिए आगे, अभी देखिए, क्या सिर्फ मेहनत काफी है C S C S C M A बनने के लिए? क्या सिर्फ मेहनत काफी है? दोस्त ये ऐसा कोर्स है ना, अगर इसमें बच्चा आता है तो उसको दिन, पहले दिन से वो श्योर है कि यार यहाँ पे जितने भी बच्चे इस कोर्स में एनरोल्ड है ना, मेहनत तो यार हर कोई करने वाला है। सही बोला कि नहीं? मेहनत तो हर कोई करने वाला है, बट ऐसा क्या अलग कर रहा है वो जो वो पास हो रहा है और मैं नहीं हो पा रहा, ये आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा। मोस्टली ये होती है आपका स्टडी करने का तरीका, आप कैसे पढ़ाई कर रहे हो, क्या आप कंसेप्ट फोकस कर रहे हो या सिर्फ आप पढ़ाई कर रहे हो या सिर्फ आप रट्टा मार के जा रहे हो। कंसेप्ट क्लियर करो, उसको फिर रट्टा मारो और फिर एग्जाम में लिख कर आओ, ज्यादा अच्छा ना। तो ये क्या सिर्फ मेहनत काफी है? ये एक तरीका है। देखो मेहनत करोगे तो सब कुछ मिलेगा, लेकिन दोस्त ये एग्जामिनेशन में लक फेवर्स द ब्रेव, ये आपने कोट सुना होगा। दोस्त मैं एग्जांपल देता हूँ, बहुत सारे ऐसे CS में तो बहुत सारे ऐसे पेपर्स देखे हमने, पूरा answer A to Z correct लिखा है, ए टू जेड। आपके लॉ से आप ऐसा बुक निकाल के देख सकते हो, हाँ भाई सही तो लिखा है, सही तो लिखा है। कितने मार्क्स मिले पता है? टिक मार्क, चार मार्क का क्वेश्चन, चार में से एक मार्क मिला है। क्यों भाई, बाकी तीन मार्क कहाँ गए? रीजन चाहिए हमें तीन मार्क का। सीए में तो काफी बच्चों ने स्ट्राइक कर रखी है इस चीज पर, सेम गोस फॉर सीए में। तो क्या होता है, अगर तुम सही आंसर भी लिख रहे हो तब भी तुम्हें मार्क्स नहीं मिल रहा, ये क्या बात हो गई यार, ये तो गलत बात है, नहीं देना भाई पेपर। मतलब क्या हुआ यार, अगर तुम सही लिख कर आ रहे हो तुम्हें गलत मिल रहा है, तुम गलत लिख के आओगे तब तो उतना ही मिलना है ना फिर। देखा तो ये क्या है ना, लक फेवर्स द ब्रेव। क्या होता है सीन दोस्तों, ये एग्जामिनेशन में ना पासिंग रेशियो एक होती है। अब हर, अगर हर कोई सीए बन जाएगा, CS बन जाएगा, CMA बन जाएगा तो कैसे चलेगा यार। तो पासिंग परसेंटेज है, आपको कुछ आउट ऑफ द बॉक्स करना पड़ेगा, out of the box, extreme मेहनत, समथिंग डिफरेंट फ्रॉम अदर्स, जो आपको उस पासिंग रेशियो में लेकर आ रहा है। पासिंग रेशियो पता है कितनी है? चार से पंद्रह परसेंट, ये तीनों कोर्सेज की। पंद्रह भी बहुत वर्स्ट केस में होता है। जैसे समझो अभी लास्ट जून अटेम्प्ट में ना CS का बहुत अच्छा रिजल्ट आया फाइनल का, लाइक दस दस परसेंट पासिंग रेशियो है फाइनल का, लेकिन उससे एक उससे पहले दिसंबर अटेम्प्ट में पता है कितना पासिंग था? तीन परसेंट। तो एक अटेम्प्ट पे ये लोग पहले रुला देते हैं, फिर दूसरे अटेम्प्ट में अरे रुको यार, रो मत यार, लो यार दस परसेंट बच्चे पास कर दिए बस। अभी अगला जो अटेम्प्ट होगा उसमें कितना पास करेंगे, तीन चार वापस अपने हमें हमारी औकात दिखा देंगे। यही होता है भाई, ये इंस्टीट्यूट ऐसे ही चलती है, क्योंकि तुम्हें याद रखना है हर कोई अगर C S C S C A में बन जाएगा तो कैसे चलेगा भाई, थोड़ा एक लेवल रखना पड़ेगा ना। लक मैटर करता है। एग्जाम्स हो जाते हैं, उसके बाद बच्चे, पता है बच्चे क्या करते हैं, बच्चों का नहीं पता, मैं पता है क्या करता हूँ, भवन पास करा देना प्लीज, मेरा काम तो हो गया, मैंने पढ़ लिया भाई, मैंने पेपर भी अच्छा लिख के आया, प्लीज पास करा देना। और कैसे पास कराना, प्लीज अच्छे चेकर को देना, वो चेकर का मूड अच्छा हो, है ना, अगर वो वाइफ हो या हस्बैंड हो, जो भी वाइस वर्सा, उनका एक दूसरे से उस दिन बहुत अच्छा गया हो, दोनों का झगड़ा नहीं हुआ हो, पता चला उसने झगड़ा मेरे पेपर पे निकाल दिया, है ना, तो प्लीज बहुत अच्छे मूड में रहे वो चेकर, ऐसा मैं प्रे करता हूं। समझ में आया? चलो आगे। अब क्या है, आपने क्यों CS लिया पता है क्या? मैंने स्टार्ट किया था अपना जर्नी सीए से, मैंने सीए का पोर्शन देखा, वो चीज मुझे एक्साइट नहीं कर रही थी, लाइक बेसिकली फाइनेंस रिलेटेड था, अकाउंट, अकाउंटिंग सब्जेक्ट्स थे। अकाउंटिंग दोस्तों पता है क्या, मेरा अकाउंट्स बहुत बेस्ट है, लेकिन मुझे अकाउंट्स जो है ना एक्साइट नहीं करता, मेरे को लॉ वगैरह पढ़ने में मजा आता है। ये फाउंडेशन के क्लास में चलते चलते मैंने डिसाइड किया था नहीं करना सीए, छोड़ दिया। CS में आया, सब कुछ अच्छा जा रहा है। मैं पता है CS में जब आया था मेरा क्या प्लान था, मैं जब भी फेल हुआ ना छोड़ दूंगा, ये सोच के आया था भाई, मैं फेल ही नहीं हुआ तो छोड़ ही नहीं पाया, ठीक है। अब फाइनल में आके एक झटका लगा है, लेकिन बन जाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं। अब ये तो चलिए CS बेसिकली इसके लिए ही था, मार्केट में इज्जत है।
कुछ बड़ा करेंगे ना, छोटा मोटा तो क्या ही है यार। अगर कुछ छोटी मोटी चीज करनी थी तो मेरे डैड का बिजनेस है, मैं इतनी मेहनत नहीं करता, बैफ करता, मेरे पापा के साथ जाके बैठ जाता, मुझे कोई दिक्कत नहीं। लेकिन मैं चाहता हूं अगर मैं अपने पापा के साथ बैठूं भी उनके ऑफिस में तो एज अ सी एस बैठूं, इज्जत मिलनी चाहिए भाई, ठीक है, बच्चा कुछ करके बैठा है, ऐसे नहीं। अब देखिए C S, C S, C M A के साथ दोस्तों आपको अपने साथ रखना है एक बैकअप प्लान। बच्चे क्या करते हैं, सीए करना है, ठीक है, करके ही रहूंगा, भले ही मेरी जिंदगी चले जाए, जवानी अपना बोलते ना बचपन तो गया, अब भाई की जवानी भी पक्की जाएगी, क्योंकि वो डिसाइड नहीं करता है ये प्रोफेशनल कोर्सेज के साथ उसको क्या बैकअप करना है भाई। सबसे पहले जब आप ये प्रोफेशनल कोर्स में एंटर होने का सोचते हो ना कि मुझे सीए करना है, मुझे सीएस करना है, मुझे CMA करना है, the first thing you need to decide is what you are going to, या मतलब सीए CS CMA के साथ साथ और आप क्या क्या अपने साथ करोगे एजुकेशन में और क्या क्या कंटिन्यू करोगे। अब फॉर एग्जांपल जैसे मैंने बैफ किया था, मैं बैफ इसलिए कर रहा था क्योंकि तब मैं सीए कर रहा था, बट मैं बैफ के साथ सीए एक अच्छा ऑप्शन समझता हूं, बट बैफ के साथ CS is not an ideal option. Maybe BCom, maybe BBA, maybe LLB along with CS, ठीक है, समझ रहे हो ना, थोड़ा similar similar portion, similar similar field of work हो तो ज्यादा अच्छा लगता है। अब बात करता हूं मैं एक और, ये C S C S C M A जो कोर्स है ना दोस्तों, इनको पोस्ट ग्रेजुएट का लेवल मिल चुका है। अब पोस्ट ग्रेजुएशन देखो, पहली होती है ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, अब फिर मास्टर्स या पीएचडी वगैरह, ठीक है। मेरी ग्रेजुएशन हो गई है बैफ में, मैं जब सीएस अभी ये लेवल क्लियर कर लूंगा फाइनल का, एक तीन सब्जेक्ट बचे मेरे, तब मैं क्या हो जाऊंगा, मैं एक पोस्ट ग्रेजुएट भी हो जाऊंगा, उसके बाद मैं करूंगा पीएचडी। अब कैसा है ना, ये तीनों कोर्सेज को दोस्तों पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स का दर्जा दे दिया है, प्रोफेशनल कोर्स तो है ही, पोस्ट ग्रेजुएट भी मिल चुका है। अब इसके बाद क्या होता है ना, आईआईएम जैसे इंस्टीट्यूट्स ने, मुझे बाकियों का नहीं पता CA CMA में, लेकिन इनने सीएस के साथ कोलैबोरेट किया है कि अगर कोई बच्चा सीएस का फाइनल उसका लेवल क्लियर हो चुका है वो पीएचडी कर सकता है फ्रॉम आईआईएम। ऑब्वियसली आपको एंट्रेंस वगैरह देना होगा, लेकिन आप आईआईएम के लिए एलिजिबल हो। और कुछ कुछ आईआईएम्स तो C S, C, sorry, CS का एंट्रेंस भी नहीं ले रहे हैं कि भाई आ जाओ, अभी क्या इससे ज्यादा क्या एंट्रेंस दोगे तुम, आ जाओ, ठीक है। तो सीधा आईआईएम से मैं पीएचडी कर सकता हूँ, यस I am eligible, ठीक है। अब देखिए, अब जैसे आप CA CMA में कर रहे हो तो आप इसके साथ और बैकअप रख सकते हो, या फिर इसके साइड में और भी कुछ कोर्स कर सकते हो। फाइनेंशियल रिस्क मैनेजमेंट, ये अभी रिसेंटली बहुत बूम चल रहा है इसका, तो सीए पक्का करना है क्या या कुछ डिफरेंट भी करना है क्या, देखो थोड़ा सर्च करो, F R M, C P A, A C C A, M B A, ठीक है, बहुत एक्सेट्रा लिखना भूल गया यार मैं, बहुत सारे फाइनेंस रिलेटेड कोर्सेज हैं, सर्च करो। C S, C S, C M A का तुम्हें दुख दर्द बता रहा हूं, लेकिन ये कोर्सेस में भी उतना ही फायदा है।
मार्केट में है तो मतलब कुछ होगा ना, रीजन होगा, लोग करते हैं तो कुछ रीजन होगा ना, फाइंड आउट करो। चलो अब देखिए सिलेबस दोस्तों, सिलेबस बेस्ट चीज पता है क्या है, CA CS CMA, इसका सिलेबस बहुत ज्यादा सिमिलर है। अब फॉर एग्जांपल अगर आप सीए कर रहे हो ना, या अगर आप सीएस कर रहे हो, या अगर आप CMA कर रहे हो, तो ये कुछ ऐसे कुछ सब्जेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे जो एकदम सेम है भाई। अब जैसे कंपनी लॉ, ये तीनों कोर्सेज को है, तीनों को सेम है, सीएस को बेसिकली थोड़ा सा ज्यादा है। Obviously company secretary where the company, तो कंपनी लॉ इनको बहुत अच्छे से आना चाहिए ना, तो कंपनी लॉ सीएस के लिए एक दिल है भाई। ऐसे ही दोस्तों इकोनॉमिक लॉ भी सीएस के लिए एक दिल है एंड ये CMA के लिए भी एक दिल है। इकोनॉमिक लॉ में इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, सोगा, बहुत सारे एक्ट्स यहाँ पे आते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन तो तीनों के लिए इक्वल है। टैक्स लॉ, अब टैक्स लॉ में ना ज्यादातर CA एंड CMA काम करते हैं, तो टैक्स लॉ जो है ना सीए का दिल है, ये CMA का दिल है। सीएस भी इसमें पार्टिसिपेट करता है, इसमें वो अपना एक्सपर्टीज, एक्सपर्टीज रखता है, बट प्रेफर नहीं करता है, क्योंकि लोग प्रेफर करते हैं CA एंड CMA को फॉर टैक्सेशन। बट जब कंपनी एस्टेब्लिशमेंट, जब कंपनी के लिए आपको कंसल्टेंसी चाहिए, तब भैया वो सीएस के पास आता है। Security law, one and only company secretary इसमें काम करता है, बट इसमें CA एंड CMA भी एक्सपर्टाइज रखते हैं। समझ में आया? कॉमन सिलेबस है, ठीक है, ये इतना कुछ इंपैक्ट नहीं करेगा आपके डिसीजन को। डिसीजन को इंपैक्ट करेगा तो वो कुछ ऐसी चीजें हैं, वो है पासिंग परसेंटेज। यार पासिंग परसेंटेज ये कोर्सेज का 4 से 15 परसेंटेज के बीच में वेराई करता है। अब ये डिपेंड करता है कि मार्केट में अभी कितने कंपनी सेक्रेटरीज, कितने सीए, कितने CMA को पास कराने की जरूरत है। फॉर एग्जाम्पल मैं तुम्हें बताता हूं, ये देखो दिसंबर, मैं बता रहा हूं दोस्तों क्या, दिसंबर 23 बहुत अच्छा रिजल्ट आया फॉर सीएस इंस्टीट्यूट, ठीक है। फाइनल के बच्चे 10 से 15% तक का रिजल्ट आया है भाई, ठीक है। लेकिन इनने इनकी बैंड कब बजाई? जून 2023 में बजाई। कितना बजाई बताता हूं, कितना, 4 से 8 परसेंटेज के बीच में रिजल्ट था। Same goes for chartered accountant institute, क्या था पता है, अभी का रिजल्ट सबकी बैंड बजा दी, लेकिन इससे पहले बहुत ही चुम्मा रिजल्ट, जहां देख रहा हूं सब पास हो रहे, लेकिन अभी देख रहा हूं भाई क्या हुआ, फेल, क्या हुआ भाई, फेल फेल फेल, कोई पास नहीं हो रहा। ऐसा ही होता है। अब जैसे लास्ट टाइम जून में इनका रिजल्ट जोरदार आया, दिसंबर में आई मीन, क्या लगता है जून 24 में सीएस वालों की बैंड बजेगी? खैर चलिए अब तो ये वक्त बताएगा, लेकिन मार्केट स्टैंडर्ड्स को देख के लग रहा है कि इनकी बैंड बजने वाली है। तो ऐसे ही होता है। अब रीजन है कि इसका सर परसेंटेज इतना कम क्यों है भाई? पहला इकोनॉमी रिक्वायरमेंट, क्या इकोनॉमी में उतने सीए की जरूरत है, उतने सीएस की जरूरत है, उतने CMA की जरूरत है, ठीक है। सेकंड रिकॉग्निशन, नाम रखना पड़ता है भाई। अगर हर इंसान जो अपीयर कर रहा है एग्जामिनेशन में उसको पास कर देंगे तुम्हें याद है एक वेव आज से 2010, 12, 14, 16 तक, एटलीस्ट 14 तक, 2014 इंजीनियर्स का लेवल बहुत ऊपर था। मतलब जिसको पूछो क्या करना चाहता है, भाई मैं तो इंजीनियरिंग करना चाहता हूँ, जिसको पूछो उसको इंजीनियर बनना था। बट आज हम देखते हैं एकदम सडन लो आ जाता है, क्योंकि दोस्तों आज इंजीनियर्स इतने सारे हो चुके हैं कि उतनी डिमांड कम हो गई है। डिमांड कम है, ठीक है, समझ में आ रहा है, डिमांड कम है, सप्लाई बहुत ज्यादा है, तो इस पे इंपैक्ट पड़ रहा है उनकी सैलरी रेंज पे। लेकिन ये तीन कोर्सेस में डिमांड भी है, सप्लाई तो हमारे कंट्रोल में ना, किसके कंट्रोल में, इंस्टीट्यूट के कंट्रोल में है, 4 से 15% है। जब डिमांड कम होगी, कम अपना डिमांड कम होगी, बहुत ज्यादा बच्चे फेल कर दूंगा। जब CA CS CMA की बहुत ज्यादा जरूरत है, सबको पास कर दूंगा, समझ में आया? तो ये इनके हाथ में है, प्राइवेट इंस्टीट्यूट है ना, पासिंग परसेंटेज इसके लिए वेराई करती है, ये इसका रीजन है। चलो अब ये कोर्सेज अगर तुम लेते हो तो इसका एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस कुछ ऐसा मुझे लगता है, फॉर एग्जाम में, एग्जाम में आ सकता है 4 मार्क के लिए, मजाक कर रहा है, ट्वेल्थ बोर्ड्स में advantages disadvantages if you took C S C S C M, नहीं आएगा ऐसा कुछ, मैं फिर के ले रहा हूँ तुम्हारी। चलो एडवांटेजेस क्या है, बहुत ही कम खर्चे वाला है, रिकॉग्निशन रिस्पेक्ट, तुम्हारे नाम के आगे कुछ जुड़ेगा यार, सीए अपना नाम लगा लो, सी एस गौरव मुंद्रा, ऐसे कितना खुशी होता है ना, सोचो ना, राह चलते तुम जा रहे हो, ऐसा मस्त से जा रहे हो, ठीक है, अपने पेरेंट्स के साथ हो आप, आपको आपका आप, आपका रिलेटिव आपको ये भी बोलेगा ना, आप C S C S C M A के कोर्सेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हो ना, हाँ आपको हाँ बोलना है भाई, एक अलग फीलिंग है, एक अलग प्राउड, एक अलग रेस्पेक्ट से आप अपने आप को देखोगे कि यार मैं इतना डिफिकल्ट कोर्स चूज किया हूं, ये मेरे लिए अपने आप में ही प्राउड बात है। आपके पेरेंट्स को आप पे गर्व होगा, लेकिन ये गर्व को आपको एंड तक ले जाना है यार, ठीक है। रेस्पेक्ट अलग लेवल। नेशन बिल्डर्स भाई, nation builders, C S C S C M A के जब कॉन्फ्रेंसेस होते हैं ना, बहुत बड़े बड़े लोग आते हैं, in fact prime minister, finance minister, ये सब आते हैं इनकी कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करने को। और आपने तो सुना ही होगा प्राइम मिनिस्टर के कॉन्फ्रेंस में उनके दिए हुए शब्द को कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट की सिग्नेचर प्राइम मिनिस्टर से भी ज्यादा है। ऐसे ही दोस्तों सी एस सी एम ए की भी सिग्नेचर की वैल्यू भी उतनी ही है। यहाँ पे अब कुछ बच्चों का था कि नहीं सर उन्हें तो सिर्फ सीए के लिए बोला था। अरे भाई सीए का जो लेवल है ना वो सीएस के साथ ही है, सीएमए के साथ भी है, तीनों प्रोफेशनल कोर्सेस है, ठीक है, तीनों की सिग्नेचर बहुत वैल्यूबल है, समझ में आया? जब कोई सीए की बात करता है ना तो साथ में ये दो कोर्सेज को भी इंक्लूड करता है, अनटिल एंड अनलेस वो स्पेसिफिकली सीए के लिए नहीं बोल रहा कुछ। अब जैसे जब नरेंद्र मोदी जी हमारे सीएस के कॉन्फ्रेंस में आते थे या फाइनेंस मिनिस्टर आती है और जब वो कुछ फाइनेंस रिलेटेड बात करती है ना, तो इसमें सिर्फ सीएस का ही नजरिया नहीं होता, सीए सीए का सीएमए का भी होता है, क्योंकि वो नेशन बिल्डर्स है यार, वो इकोनॉमी कंट्रोल कर रहे हैं, इकोनॉमी संभालते हैं ये तीन कोर्स।
बहुत पैसा, पैसा है भाई। मैं सीएस क्यों कर रहा हूँ? रेस्पेक्ट, ठीक है, सब बोलने की बात है भाई, पैसा कमाना है मेरे को, सीधी बात है। कोई तुम्हें बोलेगा ना कि मैं बस कुछ डिफिकल्ट कोर्स कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ भाई? इज्जत मिलती है बहुत। बच्चे देखे मैंने आजकल, सर मैं आईआईटी में जाना चाहता हूँ, क्यों सर? मैंने जेई क्लियर किया, आईआईटी मतलब जो भी एंट्रेंस मैंने उसका क्लियर कर लिया, ठीक है, अच्छी बात है। और इसके साथ इसके बाद क्या गोल है? बोलते नहीं सर बस खुश रहना है मेरे को, ठीक है। और मेन क्या है भाई? पैसा। बात घूम फिर के आती है पैसा, तू कितना पैसा कमा रहा है, बात घूम फिर कर उस पर ही आने वाली है। तो पैसा आपको पूरा पूरा मिलेगा तीनों कोर्सेस में, बट कितना कब मिलेगा बताता हूँ। डिसएडवांटेजेस, बचपन तो गया, जवानी भी पक्की जाएगी अगर तुम ये तीन कोर्सेस में आते हो तो। क्या लाइन लिखी है मैंने, क्या बचपन तो गया, जवानी भी फिक्स जाएगी अगर तुम C S C S C M A में आते हो तो। लेकिन तुम्हारा जो बुढ़ापा होगा ना वो इतना खुश भरा होगा, इतना खुशी से तुम हर एक पल जियोगे, इसकी कोई कोई डाउट नहीं है। तुम हर एक दिन जब देखो यार, इनिशियली सबको स्ट्रगल होता है, बट जब आप C S C S C M A के प्रैक्टिस में, एक्सपीरियंस में तीन से चार साल जब आप गुजार लोगे ना, आपकी लाइफ में पैसों की कमी बिल्कुल नहीं होगी। लाइक like, आप एक अच्छा जिंदगी जी सकोगे after minimum five years of experience, ठीक है, पक्का गारंटी, मेरी गारंटी, नो गारंटी की बनोगे भाई। दुख पता है क्या ये कोर्स का क्या है कि गारंटी नहीं है कि मैं C S C S C M में पक्का बन पाऊंगा, कोई गारंटी नहीं है इसकी। मैंने अपने दोस्त देखे हैं, छः छः अटेम्प्ट दे चुके हैं, वो अब भी इंटरमीडिएट में है, वो अब भी एग्जीक्यूटिव में है, और कुछ बच्चों ने वहां कोर्स से एग्जिट भी ले लिया है। तो आज ये जो बच्चे देख रहे हैं ना, आप समझो सौ बच्चे यहाँ से मुझे इस वीडियो पे देख रहे हैं C S C S C M A के लिए, इसमें 90 परसेंट बच्चे होंगे जो अटेम्प्ट पक्का खाने वाले। Sorry for my words, but ये रियलिटी है, मैं तुम्हें रियलिटी के लिए ही प्रिपेयर कर रहा हूँ। मेरा कोई इंटेंशन नहीं है कि तुम्हें बोलूं कि हाँ भाई C S C S C M A तुम जाके पक्का करो, बहुत अच्छा कोर्स है, बहुत पैसा है, क्लासेस कहाँ से लोगे, मेरे से लोगे। मेरा कोई इंटेंशन नहीं है इस पूरी वीडियो का। मैंने एक बार भी नहीं बोला है तुम्हें कि मैं तुम मेरे क्लासेस लेना, तुम मेरे से पढ़ाई करना, मैं पढ़ाऊंगा तुम्हें, एंट्रेंस के लिए मैं प्रिपेयर कराऊंगा, लॉ में पढ़ाऊंगा। मैंने एक बार भी बोला गया नहीं, वो तुम्हें डिसाइड करना है, लेकिन गारंटी नहीं इसकी कि तुम बन पाओगे। और ये जो सौ बच्चे देख रहे हैं ना, इसमें से नब्बे एटलीस्ट अटेम्प्ट पक्का खाने वाले। सॉरी फॉर माई वर्ड्स, लेकिन हाँ यही सच। बाकी छोड़ो, जो ये वीडियो बना रहा है वो खुद अटेम्प्ट खा चुका है। तुम बाकी चार वीडियो, चार यूट्यूबर्स की वीडियो देखे होंगे, उनने भी बताया होगा सीए कर लो भाई पक्का, मेरे क्लासेस लेना, उसने भी अटेम्प्ट खाया होगा, ठीक है। बहुत रेयर केस होता है कि कोई एक हाथ पहली अटेम्प्ट में बन जाता है, सौ में से एक बच्चा बनता है, लक, डेस्टिनी।
सोशल लाइफ, कुछ सोशल लाइफ नहीं है भाई, भूल जाना अपने दोस्तों को। मैं अपने जो दोस्त हैं उनको संडे संडे मिलता था आधे घंटे के लिए कि हाँ भाई कैसी चल रही है ज़िंदगी। फिर बस अपना रोना गाता कि यार कुछ नहीं यार, दिन भर पढ़ाई करता हूँ, फिर जाके लेक्चर बनाता हूँ, यही चल रहा है ज़िंदगी में। और मेरे साथ वाले मस्त घूम रहे, क्लब वगैरह जा रहे हैं, है ना, उनकी परपेचुअल सक्सेशन के साथ घूम रहे, तुम्हारा भाई घर पे ही है यार। पीछे से मुझे प्यारे प्यारे शब्द आते हुए, लेकिन यही सच है भाई। मैं थोड़ा बहुत जाता था, मैं संडे अपने लिए समय निकालता था, लेकिन जितना निकाल सकता था उतना नहीं। क्यों क्यों? क्योंकि मैं पढ़ाई कर रहा था। आपको भी ऐसे ही करना पड़ता, तभी आप C S C S C M A बन पाओगे, नहीं तो भाई भूल जाओ। तुम्हें लगता है चार घंटा पढ़ूंगा, सब बोलने की बातें हैं, मैं तो चार घंटा पढ़ के पास होके दिखाऊंगा, मस्त घूमने जाऊंगा, कॉलेज लाइफ भी जाऊंगा, भाई तेरे को मैं ना लिख कर देता हूँ नहीं बन पाएगा। ठीक है, तुमने तुमने एक टीचर सुना होगा ना वो बचपन में कि क्या बोलता है वो, अगर तुम ऐसे ही रहोगे तो तुम नहीं बन पाओगे और फिर तुम कुछ बड़ा करके आ जाते हो। भाई सुनने में अच्छा लगता है, दिखने में अच्छा लगता है, लेकिन ये जो कोर्सेस है ना, यहाँ पे कुछ अलग रिक्वायरमेंट ही अलग है यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे कोई भी कास्ट रिजर्वेशन कुछ नहीं है, एबिलिटी बेस्ड एग्जामिनेशन है, पास करो आगे बढ़ो, नहीं तो चलते बनो। ठीक है, उसके बाद पैसा वैसा छोड़ो ये सब है। तो समझ में आ रहा है मैं आपको क्या बताना की कोशिश कर रहा हूँ। सोशल लाइफ नहीं होने वाला। Social life includes marriages and everything. Freshers party, मैं घर पे बैठ के पढ़ाई कर रहा था, लॉ पढ़ रहा था मैं, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। बाकी छोड़ो, शायद उस दिन ना मेरा क्लास भी था, आठ घंटे का क्लास बैठ के आया था मैं, और मेरे दोस्त लोग फ्रेशर पार्टी में मजे कर रहे थे। ठीक है, मतलब कोई बात नहीं, ऐसा ही सेक्रीफाइसेस आपको भी करने पड़ेंगे। अब दोस्तों ये कुछ मेरी अंडरस्टैंडिंग है इस पूरे कोर्सेस में। अगर मैं ट्वेल्थ में होता या इलेवेंथ में होता, अगर मुझे कोई ये चीज बता देता ना, आज मैं इस वीडियो में बता रहा हूं, तो शायद मैं एक अच्छे डिसीजन पे आ पाता और शायद मैं सीएस नहीं करता, हो सकता है ऐसा, नो डाउट। चलिए, मेरी अंडरस्टैंडिंग ये तीनों कोर्सेस पे जो शायद आपको हेल्प करेगी। सब मस्त है, पर पास होना यही तो टास्क है। सीए बन जाओगे, CA CMA हाँ भाई सुनने में अच्छा लग रहा है, आठ घंटा पढ़ लूंगा, आठ घंटे के बाद भी कोई गारंटी नहीं है कि तुम पक्का पास होगे। जस्ट पास हो या 90 परसेंट भी ट्वेल्थ में अभी रिजल्ट आने वाला है, ठीक है, बच्चे खुश होंगे, 95 मिला है तेरा भाई सीए करेगा, पहले अटेम्प्ट में पास होएगा। मेरी एक फ्रेंड थी मुंबई की टॉपर, फाउंडेशन उसका तीन अटेम्प्ट में निकला है सीए का, बस इससे ज्यादा मैं कुछ बताना नहीं चाहता। मुंबई की टॉपर है वो, कितना अटेम्प्ट लगा? तीन अटेम्प्ट सीए एंट्रेंस निकालने में। मेरा एक दोस्त है, 66 आए थे उसको, चार अटेम्प्ट लगे। मेरा एक दोस्त है, सब एग्जामिनेशन पहली अटेम्प्ट में उसने सीएमए बन चुका है, ठीक है, सीए भी बन चुका है पहली अटेम्प्ट में। मेरे जीजू जो है, ठीक है, मेरे दीदी के, जैसे मैंने आपको बताया था, वो फर्स्ट अटेम्प्ट सीए है और बिग फोर में वो सीनियर मोस्ट सीए है। तो ठीक है, बनने के लिए तुम बन सकते हो, वही है, पास होना इज द टास्क. भाई घूम फिर के बात ना पास पे ही आ जाती है।
सोशल लाइफ, कोई सोशल लाइफ नहीं। डिस्ट्रैक्शंस, तुम देखोगे आसपास तुम्हारे लोग भाई गेम खेल रहे हैं, है ना, बीजीएमआई। तुम भाई मैंने पता है क्या करता हूँ, जब एग्जाम्स आते हैं ना, दो महीने पहले मेरा इंस्टाग्राम डिलीट हो जाता है। फिर मैं क्या करता हूँ, क्योंकि इंस्टाग्राम पे क्या ना आजकल रील बहुत चल रही है यार, मैं भी रील घुमाता हूँ, सब घुमाते हैं, एडिक्ट हो चुके हैं सब लोग। लेकिन फिर मैं रील से बचने के लिए क्या करता हूँ, मैं गूगल क्रोम में इंस्टाग्राम लॉग इन करके रखता हूँ, मैं वहां से ही तुम्हें रिप्लाई दे रहा हूँ। अब जो बच्चे जो मुझसे, जब आपको पता होगा कि मैं जब चैट करता हूँ ना दोस्तों, मैं आपको गूगल क्रोम से रिप्लाई देता हूँ, मेरे पास इंस्टाग्राम का एप्लीकेशन नहीं है अभी है, क्योंकि मैं अभी टाइम पास कर रहा हूँ, ठीक है। चलो यहाँ पे क्या चल रहा है, पांचवा पॉइंट, परपेचुअल सक्सेशन का क्या भाई, है ना। अब ये जो अगर कोई पेरेंट या आपका कोई सिबलिंग देख रहा होगा साथ में तो उसको भगा दे, हाँ दोस्त परपेचुअल सक्सेशन, आपका बेबी बाबू उनका क्या भाई, ठीक है, समय नहीं दे पाओगे उनको, क्या बोल रहा हूँ, हाँ बेबी को तुम रात में नहीं भूल पाओगे, हाँ बेबी कैसी रही, तुम्हारे पे हालत ही नहीं होगी भाई। आठ घंटा क्लास करने के बाद, दो घंटा रिवीजन करने के बाद, बेबी चुप करो यार, सो जाओ, मुझे सोना है, कल वापस पढ़ना है, ये चलेगा भाई तुम्हारे साथ, ठीक है। तो परपेचुअल सक्सेशन का क्या, ऐसा हो सकता है कि परपेचुअल सक्सेशन तुम्हारे साथ एग्जामिनेशन के कुछ महीने पहले ही ब्रेकअप कर जाए, ये भी हो सकता है भाई। तो तुम्हें सोचना है यार, ठीक है। C S C S C M A, ये कोर्स ये सेक्रीफाइसेस मांगते हैं, ये आपसे आपका प्यार का सेक्रीफाइस मांगेगा, आपका टाइम का सेक्रीफाइस मांगेगा, कॉलेज लाइफ मांगेगा, बहुत कुछ मांगेगा, बट ये वर्थ इट होगा, इतनी मैं गारंटी देता हूं। ये तीनों कोर्सेस वर्थ इट होगा। डिप्रेशन, एंजाइटी, थेरेपिस्ट वगैरह वगैरह शब्द आप सीख जाओगे। आपने शायद ये शब्द के बारे में आजकल तो सुन लिया होगा, आजकल के बच्चे सब जानते हैं, लेकिन आप अपने पेरेंट्स को पूछो डिप्रेशन या एंजाइटी ऐसा कुछ, अरे कुछ नहीं भाई थोड़ा घूम कर अच्छा लगेगा, उनको नहीं समझ आता। लेकिन भाई दोस्त मैं क्या बता रहा हूँ, आप चार दीवारी में रहोगे, इतने सिर्फ बुक आपके सामने सिर्फ बुक है, सुनने में अच्छा लगता है भाई, ये ऐसा ही चीज आपको चार से पांच साल करना है along with your office, manage कर पाओगे? मुश्किल है यार, बहुत मुश्किल है। लेकिन जो कर लेता है उसके नाम के आगे ये तीन डिग्री लग जाती है और उसका बैंक बैलेंस भर जाता है, ठीक है। अब तुम कर पाओगे तो ठीक है, वेल एंड गुड, नहीं तो फिर रिग्रेट में रहोगे जिंदगी भर। ये देखो, पर भाई इतना सब होने के बाद, इतना जब आपने जो स्ट्रगल बताया ये पूरे 40 मिनट की वीडियो में, तो कब से दुखी बता रहा है हमें, वर्थ इट है। जब आप ये डिग्री कंप्लीट कर लोगे ना, आपको जब कॉल्स आएंगे और सीए साहब कैसे हो, सीएस साहब कैसे हो, CMA साहब, है ना, जब आपके रिलेटिव्स आपको कॉल करेंगे कि थोड़ा गाइड कर दो हमारे बच्चों को, भाई आप सातवें आसमान में रहोगे। जब आप अपने एग्जामिनेशन के जब वो रिजल्ट आता है ना, हर छः छः महीने बाद जब रिजल्ट आता है, रिजल्ट में 400 में से 200 मार्क लाना इतना इंपॉर्टेंट और इतना मुश्किल है ना, वो तुम अभी नहीं समझ पाओगे यार। वो इतना मुश्किल है, इतना मुश्किल है, it is more difficult as compare to 90%। Exam में 90% लाना ट्वेल्थ के ईजी लगेगा तुम्हें, बट एग्जाम में 400 में से 200 लाना हार्ड लगेगा। और जब वहां पे पास लिख कर आएगा ना, तुम सबसे पहले रहोगे और पूरे घर में गोल गोल घूमोगे, जैसे कि इंडिया ने वर्ल्ड कप जीत लिया है, ठीक है। चलो अब ये वीडियो को हम बहुत जल्द एंड करने वाले हैं, टेंशन मत लो। बैकअप रखना बहुत जरूरी है। जब एक सीए करते हो ना दोस्त, CA CS CMA course में क्या होता है ना, बच्चा क्या कर रहा है, अब मैं ट्वेल्थ में हूं, मेरे पास आज से पांच साल है, मैं सीए करूंगा। दोस्त ठीक है, मैं चाहता हूं तू बने, ये जो भी ये वीडियो देख रहा है वो पक्का बच्चा बने, जो भी वो चाहता है बने, सीए चाहता है, सीएस चाहता है, CMA चाहता है, तू प्लीज बन। लेकिन वर्स्ट केस सिनेरियो आप नहीं बने, आपके आपने जिंदगी के पांच साल वेस्ट किए, तीन साल वेस्ट कर लिए, चलो दो साल वेस्ट कर लिए, कॉलेज लाइफ एंजॉय नहीं करी, इतने सारे सेक्रीफाइसेस किए, क्या वो वर्थ इट थे? नहीं रहे ना, क्योंकि एंड में रिजल्ट तो आपको फेलियर मिला। जब ऐसा फेल मिलेगा ना, आप नहीं उठ पाओगे। बट यही तो टास्क है, आप आज से प्लान करके रखो, अगर मैं सीए में सीए नहीं कर पाता, सीएस नहीं कर पाता, CMA नहीं कर पाता, तो इसका बैकअप क्या प्लान है? बच्चा मुझे पूछेगा सर आपका क्या प्लान है, जैसे आप अब सीएस तो चलो कर लोगे आप, अब तो क्या ये फाइनल है, तीन सब्जेक्ट है, आप तो कर लोगे, लेकिन सर आप जब हमारे जैसे बच्चे थे आपका क्या बैकअप था? दोस्त भगवान के वजह से मेरे पापा एक बिजनेसमैन है, बहुत ही सिक्योर बिजनेस है मेरा, तीस साल से चलता आ रहा है, आगे तीस साल और चलेगा, ठीक है, नहीं बंद होगा। मेरे पास बहुत तगड़ा बैकअप है, मैं नहीं पढ़ूंगा, मैं कुछ भी नहीं करूंगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, मेरे को अपने ऑफिस में जाके बैठ जाना है। मेरा बैकअप कोई सीन नहीं था, इसलिए मैं ऐसे कोर्सेस में एंटर हुआ कि बाय एनी चांस मैं फेल हो जाऊं तो क्या, मेरे पास क्लैरिटी है, मेरे पास मेरी बैकअप है, अपना बैकअप है। अब तो तुम्हारे भाई ने टीचिंग फील्ड में भी आ चुका हूं, तो बैकअप ही बैकअप है। तुम्हारा बैकअप क्या है? तो ये कोर्स में एंटर हो जाओ, एग्जिट होना बहुत डिफिकल्ट है, इसके लिए मैं कहता हूं तुम्हारा बैकअप क्या है भाई। सोचने पे आगे मजबूर हुए कि हाँ भाई सोच तो लिया सीए करूंगा, लेकिन हुआ नहीं तो क्या, क्योंकि प्रोबेबिलिटी हुआ नहीं तो क्या की ज्यादा है, समझो यार ज्यादा है, ठीक है। तुम सोचो सीए करो यार, लेकिन व्हाट इफ नहीं कर पाए, इसका जवाब रखना। और लोग बोलेंगे अरे ऐसा कुछ नहीं है, तू पढ़ाई कर, मेहनत कर, काफी वीडियो देखे हैं मैंने, ये सब बोलने की बात है, पढ़ने वाला पास हो जाता है, कुछ नहीं होता, लक लक कुछ नहीं होता ये सब एग्जामिनेशन में। अरे भाई जा, उसको बहुत टाइम हो चुका होगा बन के सी एस सी एस सी में, उस टाइम कॉम्पिटिशन नहीं था, आज का समय अलग चल रहा है, तुम्हें आज के बच्चों से पूछना पड़ेगा। लक मैटर करता है, सिनेरियो मैटर करता है, इकोनॉमिक सिनेरियो सब कुछ मैटर करता है। तुम्हारे एक पास होने के चक्कर में तुम्हें बस सिर्फ और सिर्फ पास होना है, और कैसे होगे उसके पीछे बहुत कुछ छुपा हुआ है। लेकिन आप आपकी तरफ से क्या कर सकते हो? सिर्फ पढ़ाई, इससे ज्यादा तो आप कुछ नहीं कर सकते। लेकिन लोग पढ़ाई कर कर भी फेल होते हैं, इतना क्लैरिटी तुम रखना, ठीक है।
सोलह सोलह घंटे पढ़ने के बाद भी मेरा दोस्त फेल हुआ है, मेरा दोस्त आठ घंटे पढ़ के भी पास हुआ है, तुम्हारा भाई आठ से दस घंटा पढ़ के भी पास हो गया हूं। मैंने कोई नहीं देखा चार घंटा पढ़ के पास हो गया। अरे तुम्हें मामू बना रहा है वो, बोलने की बात है, सब बोलने की बात है। ये कोर्सेस में आते हो मिनिमम आठ घंटा पढ़ना पड़ेगा और उतना ही अटेंशन के साथ अगर तुम कर सकते हो तो आना, वरना नहीं आना। तुम अपने जिंदगी के लाइफ बर्बाद कर दोगे, अपना समय बर्बाद करोगे। और ये रेगुलर बेसिस पे करना पड़ेगा, कंसिस्टेंटली डेली एटलीस्ट छह घंटा, फाइनल में एटलीस्ट आठ घंटा, एंट्रेंस के लिए एटलीस्ट तीन घंटा, पक्का पास। इसके बाद भी कोई गारंटी नहीं है, जैसे ही मैंने बताया। सोचो ना यार, कोई बच्चा तुम में से बच्चा डिसाइड कर रहा है सर मैं सीए करना चाहता हूँ, तुम दस घंटे पढ़ रहे हो, बच्चा एकदम शिद्दत से पढ़ रहा है, और तुम अगर फेल हो गए तो फेल होने की प्रोबेबिलिटी हमेशा से ज़्यादा है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर कोई फेल ही होता है, ठीक है। जब तुम बन जाओगे ना भाई, फिर नज़ारे भाई ज़िंदगी में। देखो यहाँ पे, अब चलो तुम सीए बन गए, सीएस बन गए, CMA बन गए, अब क्या एम्प्लॉयमेंट का ऑप्शन, फर्म का ऑप्शन, तुम अपना खुद का प्रैक्टिस कर सकते हो या फिर तुम एज अ किधर पार्टनर के थ्रू काम कर सकते हो। सेकंड, तुम एज अ जॉब काम कर सकते हो, ठीक है, समझ में आया। चलो अब भाई, अब देखो किसमें पैसे ज्यादा है, एक तुम्हारा क्वेश्चन होगा। तो दोस्त मैंने क्या किया था ना, मैंने कुछ पर्टिकुलर समय के लिए एक सीएस फर्म में एज अ ट्रेनी में ज्वाइन हुआ था। मैं जब वहां पे एक, मैंने पता है क्या किया था, मैंने एक रिसर्च की थी, एक रिसर्च स्टडी करी थी मैंने। मैंने अपने हेड सीएस को एक पेज पे पूरा पेज भरकर उसको मैंने एक पीडीएफ बनाकर दिया था। उसने वो पीडीएफ को आगे फॉरवर्ड करा, उसने उस पीडीएफ के, जिसको मैंने सिर्फ एक दिन लगाए थे बनाने में, एक लाख रुपए चार्ज किए। मेहनत मेरी, एक लाख बोले गया, स्टाइपेंड देगा मुझे चने के भाव में, तो कोई नहीं। अभी हमें पैसे पे फोकस नहीं करना है, अभी हमारा ट्रेनिंग पीरियड चल रहा है ना, अभी मैं सिर्फ काम सीखूंगा, मैं आगे जाके इस एक लाख का दो लाख चार्ज करूंगा, ठीक है। समझ में आ रहा है मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? मेरा इंटेंशन समझ में आ रहा है क्या? ऐसा नहीं कि हाँ बच्चा अब सोच रहा है नहीं मुझे नहीं करना। दोस्त जब तू बन जाएगा ना, बहुत पैसा इस फील्ड में, C S C S C M है, इसका पैसा, पैसा जो है ना कभी खत्म नहीं हो सकता यहाँ पे। इसमें सिर्फ और सिर्फ पैसे की ग्रोथ है, क्योंकि ये लोग नेशन बिल्डर्स हैं, ये लोग इकोनॉमी में पार्टिसिपेट करते हैं, इकोनॉमिक ग्रोथ में पार्टिसिपेट करते हैं, तो ये पैसे नहीं कमाएंगे तो कौन कमाएगा भाई। लेकिन एक और बात है, इनकी जो इनिशियल सैलरी होती है ना, इनिशियल सैलरी फ्रेशर की बहुत बहुत, मतलब तुम बोलोगे सर इतना मेहनत करने के बाद पांच लाख मेरे को मिलने को मिल रहा है तो नहीं करना मेरे को, ये फैक्ट। फ्रेशर की सैलरी पांच से पंद्रह लाख अगर आप सीए हो, पांच से बारह अगर आप सीएस हो, पांच से बारह अगर आप CMA हो, ये एक एवरेज है, एवरेज गूगल से उठाया हुआ एवरेज।
अगर आप मुझे पूछोगे तो नहीं, ये सच नहीं है, बट हाँ ये सच है। मैंने ऐसे भी सीए देखे जो बीस हजार कमाते हैं, ऐसे भी सीएस देखे जो साल का पांच लाख कमा रहा है, उसको देख के मैं डिमोटिवेट हो चुका था। लेकिन मैंने नेक्स्ट जैसे ही स्लाइड किया, एक सीएस की रिक्वायरमेंट आई थी, दो साल का एक्सपीरियंस, सिर्फ दो साल का, उसकी सैलरी थी थर्टी फाइव लैक्स। तो भाई मोटिवेशन आ गया, दो साल का एक्सपीरियंस पे पैंतीस लाख का सैलरी पैकेज लग रहा है, वाओ। सीए का एक स्टूडेंट उसके ही इंस्टीट्यूट से प्लेस हुआ था, फोर्टी नाइन लाख रुपीस की इसकी सैलरी थी पहला साल, पहला एज अ फ्रेशर। तो ये जो अमाउंट है ना, ये सौ में से साठ बच्चों का अमाउंट है, सौ में से साठ लोग यही रेंज पे है as a first year salary, हाँ, as a first fresher, first year salary. लेकिन जब ये लोग चार मिनिमम पांच साल दो यार, मिनिमम पांच साल एज योर एक्सपीरियंस, फिर पैसे की कोई लिमिट नहीं। अब फिर वो आपकी एबिलिटी, आपके स्किल्स, आपके टैलेंट, आपकी मेहनत, आपने ट्रेनिंग पीरियड में क्या सीखा, उस पर डिपेंड करता है। तो ये सारे फैक्टर्स आपको कंसिडर करने हैं जब आप एक C S, C S, C M A course अगर आप सोचते हो तो इतने चीज़ों पे आपको सोचना है। अब इसके बाद आपको डिसाइड करना है कि क्या आपको सी ए करना है, क्या आपको सी एस करना है, क्या आपको सी एम ए करना है। I am again very sorry, ये वीडियो ऑलमोस्ट 53 मिनट्स की है, बट आई होप ये वीडियो के बाद आप बहुत श्योर हो कि C S, C S, C A में जितना इजी लोगों ने बना दिया है, जितना आप यूट्यूब पे देखते हो ना कि यार आ, आजा भाई मेरे से क्लासेस ले ले, पक्का पास करा दूंगा, ये सब नहीं है यार, ये सब बोलने की बातें हैं। वो चाहता है कि आप बस वहां पे एडमिशन लो और कुछ नहीं। इतना डिटेल पे कोई टीचर ने बात नहीं करी है, तुम्हारा भाई बात कर रहा है सारी एक ही वीडियो में, स्टार्ट टू एंड जितना मुझे लगा एक वीडियो में कवर होना चाहिए for C S, C S, C M A, मैंने कोशिश करी है कवर करने की। टाइम पे और टाइम की दिक्कत है, वरना मैं तो भाई दिन भर बोल सकता हूँ C S, C S, C M A के कोर्स में एंटर होने से पहले आपको किन किन चीजों का ध्यान रखना है, ये वीडियो बेसिकली उसके ऊपर है। प्लीज, ये लगता है 50 मिनट, अगर किसी बच्चे को लगता है मैंने आपके वेस्ट किए हैं, दोस्त मैं गारंटी देता हूं आज तू भले ही मुझे गाली दे रहा होगा, लेकिन जब आज से पांच साल बाद तू एक ऐसी स्टेज पे आएगा ना लाइफ के, शायद तू मुझे याद रखेगा कि यार एक बंदा था उसने सब बताया था। गारंटी देता हूं मैं। तुम शायद आज लगे यार पचास मिनट क्या कर रहा है ये इतना, लेकिन मैं तुम्हें गारंटी देता हूं कि तुम मुझे बहुत याद रखोगे, ठीक है। अगेन और भी कुछ डाउट समस्या, you can contact me over Instagram. Instagram की मैं अपनी आईडी गोल्डिंग मुंद्रा अंडरस्कोर ये मैं आपको सेंड कर देता हूँ वंस अगेन। और इस वीडियो को मैं यहाँ पे समाप्त करता हूँ, आपसे और ज़्यादा समय नहीं लूँगा। ऑलरेडी ये 55 मिनट्स की वीडियो है एंड आई होप आपको ये बहुत कुछ सीखने को मिला इस वीडियो में। मेरा प्लान था इसको लाइव स्ट्रीम लेने का, लेकिन वही अगेन लाइव में कुछ बच्चे आते हैं नहीं आ पाते, तो एक बड़ी सी वीडियो मैंने आपके लिए प्रोवाइड कर दी।
देखो, शेयर कर देना, कमेंट्स में आप सभी का इंतजार करूंगा। प्लीज मुझे बताना कि और क्या पॉइंट्स आप चाहते हो मैं कवर करूं, प्लीज लेट मी नो। और इसका पार्ट टू चाहिए कि नहीं, अभी भी बहुत कुछ है बताने को, लेकिन समय है हमारे पास कम, ठीक है। आज की इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, मिलता हूं आप सभी से अगली वीडियो में। और हाँ, उन लोगों से ज़्यादा बचकर रहना जो कहते हैं कि CA कर ले बेस्ट है, CS कर ले बेस्ट है, CMA कर ले बेस्ट है, क्लासेस कर लेगा मेरे से लेगा और किसी से नहीं लेगा, ऐसे लोगों से दूर रहना, ठीक है। चलो दोस्तों, इस वीडियो को मैं यहाँ पे एंड करता हूँ, मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में। सारे पेरेंट्स के लिए भी once again I am very sorry अगर आपको लगता है कि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी है, but I will make sure at what I should say, I have make sure कि तुम्हारा काम हो जाए, ठीक है। चलो भाइयों, चलता हूँ, इस वीडियो को यहाँ पे एंड करता हूँ। चलो फिर एंड करता हूँ।